Motorola ने इंडिया में लॉंच कर दिया है Moto G5 Plus, जिसमें आपको मिलता है 5.2 इंच का Full HD डिस्पले, Snapdragon 625 प्रोसेसर, जो 2 GHz पर काम करता है, इस फोन में के आपको दो वैरियंट्स मिलेंगे, एक है 16 GB इंटरनल और 3 GB RAM के साथ, और दूसरा 32 GB इंटरनल और 4 GB RAM के साथ, पर इस फोन क जो center of attraction है, वो है इसका camera, इस फोन में आपको एक 5 MP का F 2.2 aperture वारला normal selfie camera मिलता है, पर इसका जो rear camera है, वो है 12 MP जो dual autofocus pixel के साथ आता है, और इसका aperture F 1.7 का है, इस फोन का review आपको YouTube के बहुत सारे वीडियो में मिल जाएगा, और इस वीडियो में हम बात करेंगे dual autofocus pixels के बार नमस्कार दोस्तों, आप देखरें Tech for Fresher YouTube चैनल और मैं हूँ शुभम का पिश्वे, सायद आपको मालूम होगा, पर फिर भी मैं बता दू, dual autofocus pixels कोई new technology नहीं, यह आपको बहुत सारे DSLR and high-end smartphones के camera में देखने को मिल जाएगी, जैसे कि अगर मैं बात करूं Samsung Galaxy S7 की, तो उस as comparison to rear camera of Galaxy S6 काफी बढ़ा है, इसलिए इस technology को Samsung ने नाम दिया है Dual Autofocus Pixels, आप जो Face Detection Autofocus PDAF cameras में देखते हैं, यह उस technology का एक improved version और enhanced version है, Apple ने अपने iPhone 6 में भी इस technology का ही use किया था, और branding के लिए उसका नाम दिया था Focus Pixels, अब मैं बताता हूँ कि यह Dual Pixels technology traditional PDAF से different कैसे है, Face Detection के लिए Pixels में Special Photo Diodes को Embed गिया जाता है, जो Normally पूरे Image Sensors में सिर्फ 5-10% Pixels में होते हैं, बट Dual Pixel Technology में Sensor के Each and Every Pixel में आपको Photo Diodes मिलता है, जिसके कारण आपको बहतरीन Focus and Crisp and Clear Image देखने को मिलती है, तो यही था Dual Autofocus Pixels, इसे हम PDAF का Advanced Version कह सकते है, मुझे उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहां आप ऐसे ही Technology Explained वीडियो देख सकते हैं, धन्यमत.